नमस्कार, मेरा नाम Dr. Amol Kelkar है। मैं एक साइकेट्रिस्ट हूँ, साइकोलॉजिस्ट हूँ, काउंसलर हूँ, सेक्स रोग तज्ञ हूँ, व्यसन मुक्त तज्ञ हूँ और पिछले ढाई साल से अकोला में as a psychiatrist, Akola Maharashtra में एज अ साइकेट्रिस्ट प्रैक्टिस कर रहा हूँ। पिछले कुछ वीडियोस से मैंने डिमेंशिया के बारे में आपको जानकारी दी। इस बार इस वीडियो में मैं आपको amnesia, जो भूलने की बीमारी है, जो भूलने की बीमारी है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। Amnesia डिमेंशिया जैसा ही है, खाली फर्क इतना है कि amnesia किसी को भी हो सकता है, डिमेंशिया ये उम्र ज्यादा होने के बाद होता है। तो amnesia मतलब भूलने की बीमारी, amnesia मतलब Forgetfulness. जैसे आपने गजनी मूवी में देखा होगा, आमिर खान को amnesia हुआ था आफ्टर हेड इंजरी, तो उसमें वो जो इमीडिएट मेमोरी है वो भूलने लगता है, उसको बोलते हैं amnesia. Amnesia क्यों होता है? Amnesia इसलिए होता है क्योंकि ब्रेन का कुछ हिस्सा अगर डैमेज हो गया तो उससे amnesia मतलब Forgetfulness या भूलने की बीमारी होती है। Amnesia होने के कारण क्या है? अगर हम ऐसे ही इधर उधर के एग्जाम्पल्स देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट जो amnesia होता है वो है जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे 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 amnesia होता है। जैसे उम्र बढ़ती है वैसे लोग धीरे धीरे चीजें भूलने लगते हैं, तो उनको बहुत टेंशन आने लगता है कि मैं चीजें भूल रहा हूँ, लेकिन उनको ये नहीं समझता कि ये पूरी तरह फिजियोलॉजिकल एजिंग प्रोसेस है और उसमें चिंता करने की कोई बात नहीं है। जब ऐसे पेशेंट हमारे पास आते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि उनको रिलैक्स करना, उनको ये बताना कि amnesia जो उनको हो रहा है, भूलने की बीमारी जो उनको हो रही है, वो पूरी तरह नॉर्मल है, फिजियोलॉजिकल है। इतना बताते ही पचास परसेंट जो उनकी बीमारी है वो वैसे ही कम हो जाती है। आजकल बहुत सारे फीमेल्स है जो अप्रोक्सीमेटली चालीस पैंतालीस के उम्र में हमारे यहाँ आती है और आ, बोलती है कि डॉक्टर साहब हम चीज़ें भूल रहे हैं, पेन कहाँ रखा है, टेलीफोन नंबर क्या है, आ, बच्चों ने हमें क्या काम बताया या पति ने हमें क्या काम बताया, ये हम सब भूल रहे हैं। आ, ऐसे में उनको बहुत इरिटेबिलिटी होती है, फ्रस्ट्रेशन आता है। आ, तो हम सबसे पहले जब ऐसे पेशेंट्स आते हैं तब उनसे चर्चा करते हैं और बात करते हैं। हाल ही में एक पैंतालीस ईयर ओल्ड फीमेल आई थी जिन्होंने यही कंप्लेंट हमें बताई, दोहराई। तो अब सबसे पहले मैंने ये जानने की कोशिश की कि यदि ये पेशेंट को डिप्रेशन तो नहीं है, और मेरा शक सही निकला, ये पेशेंट को डिप्रेशन था और डिप्रेशन होने के कारण ये पेशेंट को amnesia मतलब Forgetfulness होने लगा था। जब मैंने एंटी डिप्रेसेंट्स दिए तो ये पेशेंट की जो मेमोरी लॉस था, धीरे धीरे जो अपरेंट मेमोरी लॉस था, मतलब एक्चुअली नहीं था, पेशेंट को लग रहा था कि मुझे भूलने की बीमारी है, वो धीरे धीरे पूरी तरह अच्छी हो गई।
सिमिलरली amnesia जो अपरेंट amnesia है, मतलब जो एक्चुअली नहीं है, वो बच्चों में दिखाई पड़ता है। बहुत सारे बच्चे हमारे यहाँ आते हैं, मम्मी पापा उनको लेके आते हैं। कंप्लेंट ये रहती है कि बच्चे पढ़ाई भूल रहे हैं, पढ़ाई में उनका ध्यान नहीं है। बाकी इधर उधर वो सब अच्छे खेल कूद में, गेम्स में एकदम अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन पढ़ाई में उनका ध्यान नहीं है, पढ़ाई वो भूलते हैं, उन्हें कोई भी चीज याद नहीं रहती है। ऐसे समय हम जब पेशेंट से बात करते हैं, पेशेंट से काउंसलिंग करते हैं, तब हमें ये ध्यान में आता है, एक तो ये पेशेंट को लर्निंग डिसेबिलिटी है, या तो पेशेंट को डिप्रेशन है, या तो पेशेंट को ए डी एच डी मतलब attention deficit hyper activity disorder है। यदि ये बीमारियां अगर दूर किए जाए और पेशेंट को कंसंट्रेशन के कुछ टिप्स बताए जाए, मेमोरी कंसोलिडेशन के टिप्स बताए जाए, तो पेशेंट की मेमोरी स्ट्रांग होने लगती है और पेशेंट का जो Forgetfulness है वो कम हो सकता है। हम ऐसे बहुत सारे वर्कशॉप्स करते हैं जिसमें हम मेमोरी कैसे स्ट्रांग करना, Forgetfulness कैसे कम करना और पढ़ाई कैसे करना, ये बच्चों को बताते हैं। और भी ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिससे amnesia मतलब मेमोरी लॉस या Forgetfulness हो सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट है हेड इंजुरी। दूसरा है अगर जो जो हमारे नॉर्मल पैरामीटर्स है, ग्लूकोज कम हो जाना, शुगर बढ़ जाना या अलग अलग चीजों से भी मेमोरी लॉस मतलब amnesia हो सकता है। इसलिए जब पेशेंट amnesia या मेमोरी लॉस के कंप्लेंट से आता है तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट की पूरे इन्वेस्टिगेशंस करना, पेशेंट के जो मेन पैरामीटर्स है glucose, C B C, haemoglobin level, ये सब देखना और ये ढूंढना कि या क्या इसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अगर ये सब नॉर्मल निकलता है तो इसके बाद इंपॉर्टेंट है ई ई जी निकालना, यानी इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम जो हम हमारे हॉस्पिटल में निकालते हैं। ई ई जी में हमें ये ध्यान में आता है कि पेशेंट को जो मेमोरी लॉस है वो एपिलेप्सी मतलब सीजर के कारण तो नहीं है। बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको memory loss, temporary memory loss होता था। जब हमने ई ई जी किया तब हमें ये ध्यान में आया कि पेशेंट को एक्चुअली जो मेमोरी लॉस है वो एपिलेप्सी मतलब फिट के बीमारी के कारण है। तो ये भी ढूंढना जरूरी है कि ये जो मेमोरी लॉस पेशेंट को हो रहा है ये एपिलेप्सी मतलब फिट के बीमारी के कारण तो नहीं है। तो इसलिए इन्वेस्टिगेशन करना बहुत जरूरी है। ई ई जी जैसे मैंने बताया, electroencephalogram, C T scan, M R I scan और बाकी इन्वेस्टिगेशन करना बहुत जरूरी है। Uh, सबसे इंपॉर्टेंट है कि जब किसी को मेमोरी लॉस मतलब amnesia होता है तो ये ढूंढना जरूरी है कि पेशेंट इसके कारण डिप्रेशन में तो नहीं गया है। इसलिए जब पेशेंट जब हमारे यहाँ आता है या वो रिलेटिव्स उनको लेके आते हैं तो सबसे पहले हम पेशेंट का काउंसलिंग करते हैं। अलग अलग थेरेपीज है, काउंसलिंग है, साइकोथेरेपी है, जिससे हम पेशेंट का जो amnesia है, मेमोरी लॉस है, वो हम कम कर सकते हैं।
जब हम पेशेंट की काउंसलिंग करते हैं तब आधा जो बीमारी है वो पेशेंट की यूं ही चले जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट ने स्ट्रक्चर मेंटेन करना ताकि उससे जो amnesia है, मेमोरी लॉस है, वो कम हो सके। स्ट्रक्चर मतलब मोबाइल में रिमाइंडर्स लगाना, शेड्यूलिंग करना, नोट्स तैयार करना, छोटे छोटे स्टिकी नोट्स तैयार करना और वो अपने जेब में रखना, डायरी जेब में रखना, ताकि जो चीजें हमारे आजू बाजू चालू है और जो हमें लगता है कि मैं भूल जाऊंगी या भूल जाऊंगा उसे मैं भूले नहीं। ऐसे छोटे छोटे स्ट्रक्चर से, छोटे छोटे रिमाइंडर से हम हमारी मेमोरी कंसोलिडेट कर सकते हैं। इसके पश्चात हमारे पास ऐसे बहुत सारे मेडिसिन हैं, जैसे cognition enhancers, brain stimulants, sharp liquid, ऐसे एलोपैथिक, होम्योपैथिक और आयुर्वेदिक अलग अलग प्रकार के हमारे पास मेडिसिन है जिससे हम मेमोरी कंसोलिडेट कर सकते हैं, मेमोरी बढ़ा सकते हैं और बच्चों को और बड़ों को उनकी जो मेमोरी है वो अच्छी कर सकते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि टेंशन लेना नहीं है, अच्छी से अच्छी दवाई लेनी है। सेकेंडली, जब पेशेंट को डिप्रेशन आता है, जैसे मैंने बताया डिप्रेशन में भी मेमोरी लॉस हो सकता है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि पेशेंट को एंटी डिप्रेसेंट्स देना। एंटी डिप्रेसेंट्स देने के बाद पेशेंट की मेमोरी ऑटोमेटिकली वापस आने लगती है। आ, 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 इसमें इंपॉर्टेंट यह है कि पेशेंट डरे नहीं। आ, ये था amnesia के बारे में। आ, अगले वीडियो में मैं और कुछ आपको इंफॉर्मेशन बताऊंगा। आ, मेरे अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मैं और भी वीडियोस लेके जरूर आऊंगा। Thank you.